दिल्ली जलन और सांस लेने की तकलीफ अवाम हो गई है दिल्ली को देखने और देश की धरकन को सुनने के लिए दूर दूर से लोग यहां आते हैं लेकिन इस बार तो यहां आना लोगों को भारी पड़ गया हाँ काफी बुरे हालात लग रहे हैं बड़ी समस्या उन लोगों की है जो आये तो थे दिल्ली घूमने के लिए लेकिन यहां कि आब वो हवा ने उन्हें बीमार कर दिया अब वो दिल्ली से तौबा कर रहे हैं इपी सीए जो दिल्ली एंसियार में प्रोडूशन को रोकने का काम कर रही है उसने 15 अक्टूबर से 15 मार्स तक दिल्ली में ग्रैप एक्शन प्लान भी लागू किया है और पब्लिक हैल्थ इमर्जेंसी इशू कर दी है प्रेग्नेट विमेन है इन पे ज़्यादा असर पड़ रहा है सबसे जाल पहली चीज़ है कि देशो ट्राइन अवॉइड एक्सपोजर तो इसलिए घर पे रहें बहार इतना ना जाएं इस वक्त जो दिल्ली एंसी आर का एक्यू आई है वो क्रिटिकल हो चुका है तस्वीरें दिखाते हैं इस वक्त हमारे पास सफर रहा है देखें सफर में दिल्ली ओवरॉल एक्यू आई कितना है 533 पीम 2.5 का लेवल क्रिटिकल है और ऐसे में सलाह ये दी जाती है अगर इतना एक्यू आई हो तो आपको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए नॉइडा की तस्वीर देखिए नॉइडा में सिती बहुत ज्यादा खराब है पीम 10 का लेवल 656 के आसपास है यानि ये क्रिटिकल से भी ज्यादा खतरनाक सिती जो है दिल्ली साफ हवा के लिए तरस रही है माना जाता था कि सुबह की सहर सेहत के लिए लाबदायक होती है लेकिन अगर इन दिनों आप टहलने या साइक्लिंग के लिए सुबह निकले तो समझ ये खुदकुशी करने जा रहे हैं दरसल ऐसे समय में साइस और दिल की बीमारियां ज़्यादा हावी हो जाती है बच्चों और बुजर्गों में प्रतिरोधक शमता कम होने के कारण बीमारियों के जल्द हावी होने का खतरा रहता है गर्बवती महिलाओं को भी ऐसे मौसम में हवा बुरा असर डाल सकती है और ऐसे समय में जिन लोगों को सांस की बीमारी है जैसे अस्थमा या दिल का कोई रोग तो उसे भी इस मौसम में बचना चाहिए कहते हैं इलाज से बहतर बचाओ होता है लहाजा कोशिश करें कि ऐसी हालत में बाहर ही न निकलें सुबह एक्सरसाइज के लिए निकलते हैं तो कुछ दिन घर पर ही आयाम करें और अगर बाहर निकलना जरूरी है तो N95 मास्क पहन कर ही निकलें घर के बितर हवा की क्वाल्टी बनाए रखें अधरक और तुलसी की चाय पिएं और अपने आहार में विटामिन सी और ओमेगा थ्री को जरूर शामिल करें तुबह के टाइम पर आप एक्सरसाइज या वाक पर फिलाल ना जाए जिनको बहुत ही ज़्यादा है कि उनका काम ही नहीं चलता जाए बना तब आपको लोगों ने मास्क भी लगा रखे हैं लेकिन आखों में जलन हो रही है कुछ लोगों को इसकिन की समस्या भी होने लगी है परियाबरान वीद मानते हैं कि दिल्ली में पब्लिक हेल्थ एमर्जेंसी ज़रूरी है थी हालात बहुत खराब हो चुके हैं और दिल्ली गैस चेंबर बन चुकी है देखे दिल्ली की जो अभी स्थिती है जो एपका ने हेल्थ एमर्जेंसी गोशित किया है वह बहुत ही आवशक्त था आवशक्त है क्योंकि पिछले 4-5 दिनों से जो स्थिती है वो बहुत ही जादा भयावा है और पिछले 15 दिनों से जो एर कॉलिटी इंडेक्स दिल्ली के अनेक इलाकों में है वो अल्मोस्ट डेंजरिस लेवल में था 300 से उपर था बहुत सारे शहरों को बांकी जो योरप के शहर होते हैं या कैलिफोनी अमेरिकी शहर होते हैं उनको बंद कर दिया जाता है जब एर कॉलिटी इंडेक्स 200 से जादा होता है तो स्थिती बहुत ही भयावा थी अल्मोस् तो देखा आपने दिली यानि देश का दिल जिसकी धरकन पर प्यूस्टन का असर हो रहा है अब इस दिली को दो कदम चलने में तकलीफ हो रही है थोड़ा से दोड़ने पर दिली की सांसे फूलने लगती हैं और दिली की आँखों से आप कुस देखना चाहेंगे तो फिलह सब कुछ धुनला ही दिखेगा बीरो रिपोर्ट जी मेडिया